कि दोस्तों नमस्कार कैसे हैं आप सब है होब कि आप सब ठीक होंगे दोस्तों आज मेरे पास में एक आया हुआ है समसंग का अल्ट्रा स्लिम से अर्टी टीवी जिसमें की फाल्ट यह है कि यह एस्टेंडबाय रिलीज नहीं हो रहा है और इसी भी से में मैं आज वीडियो को आगे बढ़ाऊंगा और बताऊंगा आपको कि इस तरह का फाल्ट में जो है क्या प्रब्लेम होता है कौन सा एस प पसंद है तो वीडियो को लाइक किजेगा कॉमेंट किजेगा वीडियो कैसा लगा और आगे शेयर किजेगा चैनल पर पहले बार आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेजेगा तो दोस्तों देखिए मैंने सप्लाय अभी इसमें 220 वोल्ट दे रखा है और यह हमारा और मैंने अभी जो नोटिस किया है जो EST on होने के बाद जो एक आवाज आती है संसनाहट की वो भी आवाज इसमें नहीं आ रही है तो मैं एक बार फिर से रिपिट कर रहा हूं इसका प्रॉब्लेम ताकि आप प्रॉब्लेम सही से देख लेंगे तो सलुशन आपको पता चल चला गया है लेकिन EST हमारा नहीं बना EST बनता तो एक बार हमें कुछ न कुछ स्क्रीन के उपर में भी दिखता लेकिन और दूसरा EST का आवाज भी हमारे कानों तक सुनाई देता लेकिन ऐसा कुछ नहीं यहीं फाल्ट है तो आपने अच्छी तरह से इसका प्रॉब्लेम दे कि इस तरह के फाल्ट में हमें क्या देखना है तो सबसे पहले हमें इसका बोल्टेज चेक करना होगा कि हमारा बोल्टेज कहां पर कितना आ रहा है और वो सही है या नहीं है तो DC 600 बोल्ट पर मैंने मीटर को अभी सेट कर दिया है और मैं कोशिश करूंगा कि अच्छी तरह आपको दिखे और समझ में आए एक प्रावड को मैं देखो पिक्षर ट्यूप से निंगेटिव ले ले लेना है और दूसरा प्रावड से हमें एक-एक सप्लाई को चेक करना है तो आप देख सकते हैं मैंने सप्लाई दे दिया है दोस्तों मेरा इंडिकेटर ओन हो गया है जहां तक मैं इसको स्टेंडवय रिलिज कर रहा हो तो तो पर ये डिलिज हो करके और फिर से ये श्तेंडवय में चला गया हो आप चलिए अब मैं इसका वुल्टेज आपको चेक कर बाता हूसु Frank Trop जहां तक इसका वुल्टेज हमें सबसे पहले जो चेक करना है वो और मैं एक बार एस्टेंडवे रिलिज करने की कोशिस करता हूँ, मैंने एस्टेंडवे रिलिज किया है, तो बोल्टेज बढ़ा है, एक सोव, अचास से क्यावन पे जा करके, फिर से एस्टेंडवे में चला जाएगा, तो फिर मेरा बोल्टेज ड्रॉप कर गया, और ये मुझे लगता वहीं आकर के रुकेगा, जहां हमारा बोल्टेज था, एक सोव, एक बोल्टेज, यानि कि अभी सोव बोल्टेज पे आकर के ये अटक रहा है, अब व्यू ट्राञिस्टर के ऊपर हम देखें, कलेक्टर के ऊपर, वहां भी हमें सपलेज, ठीक आ रहा है, वही सोव बोल्ट, ओरिजेन्टल ट्राञिस्टर के ऊपर, यह आप देख सकते हैं, यहां पर हमारा ये ट्राञिस्टर लगा हुआ है, यहां पे हमारा 100 बोल्ट के आसपास आ रहा है अब हम चलिए सौंड आइसी के उपर में चेक करते हैं सौंड आइसी के उपर में हमारा जो सप्लाइ पोजिटिव सप्लाइ होना चाहिए वो 11-12 बोल्ट मिल रहा है 11 बोल्ट हमें मिल रहा है तो यह यहां चल सकता है ततक हमारा 5 वल्ट प्रॉड-4 वॉल्ट मिल रहा है और उसके बाद में हमारा दूसरा पीन पर qo roll मिल रहा है तीसरा पीन पर हमारा qore वोल्ट मिल रहा है यहनि की मैमोरी ऐसी का भी सप्लाय हमारा ठीक है कि आप जहां तक हमारा एक और अर ब्रॉट है जो कि हमें देखना है जो वर्टिकल IC का सप्लय है दोस्तों वर्टिकल IC का सप्लय तभी बनेगा जब हमारा EST-ON होगा अगर हमारा EST-ON नहीं होता है तो वर्टिकल IC पे सप्लय हमारा नहीं आएगा वो इसलिए नहीं आएगा कि यह ओरिजिनल किट है और इसमें जो एस्टी से एस्टी ओन होगा तब एस्टी के द्वारा जो है यहां से हमारा वर्टिकल ऐसी पे यहां से निंगेटिव और यहां से पोजिटिव यहां से पोजिटिव और यहां से निंगेटिव निकलेगा व वो जाकर के हमारा वर्टिकल ऐसी पर सप्लाई देगा और यहां जो हमारा 180 वोल्ट का सप्लाई है यहां पर जो हमारा बेस सॉकेट पर गया हुआ है यह भी हमारा यह टी-ओन होने के बाद ही हमारा वो बोल्टेज मिलेगा तो मैं एक बार फिर से इस्टेंडवार रिलीज कर करता हूँ और जो हमारा 180 बोल्ट का सप्लाई है वो मैं चेक करता हूं कि अगर हमारा ben est okay होगा तो रिodar करेंगा तो तो सब अश्bourट हम नहीं हे दिलेगा लेकिन आप देख सकते हैं मैंने रिcano किया के लेकिन यहां कोई बोल्ट इस नहीं आया है कोई voltage नहीं आया इसी तरह सा अगर हम विप्टेकल सब्यारी है किसे कि इतना एक का सपप्लाइज करने के बाद में आना चाहिए आता है वो सप्ले अभी नहीं मिला अब चलिए एक वार हम ड्रैवर के उपर में चेक कर लेते हैं जो हमारा छे साथ बोल्ट सप्ले आता है या नहीं यह हमारा होरिजन्टल ड्रैवर जो है जहां पर हमें देखिए यह वोल्टेज हमारा यह साथ बोल्ट आ रहा है यह इन पिन है और यह ओट पिन है ओट पिन पे भी हमारा से साथ बोल्ट आ रहा है यह आप देख सकते हैं यानि कि हमारा और सभी सफ़्लाय ओके है तो उसके बाद जो भी हमारा इधर का सप्लाय वगए था सब हमने चेक कर लिया यहां कापिश्ट्यल लगा हूए था 5 व्ल साथ बोल्ट पे ये भी हम ने चख़ कर दिया उसके बाद भी हमारा एस्टेंडबै में जाकर के फिर से एस्टेंडबै रिलीज होकर के एस्टेंडबै में फिर चला जाता था उसके बाद हमने ये वर्टिकल ऐसी भी चेंज किया दोस्तों कि कि हो सकते हैं जब से हमारा स्टैंट बैर डिलीज नहीं हो रहा है क्योंकि कभी कभी क्या होता है एस्ट से ही ओट होता है वर टिकल स्पालब तो आपका बशक्पार एक ऑन उकर और Frage भी यहर एक श्यवास ऑफ रहाए थि और इसमें टो शॉट में चेंग का यहां पर 5 बोल्ट जो है यह पांच बोल्ट हमारा नहीं बना कि बनता था और इस्टेंड वैं में चला जाता था होता क्या था प्रवलम क्या था लास्ट में जाकर के मैंने इसका मैमोरी ऐसी चेंज किया जो कि आप देख सकते हैं मैमोरी ऐसी मैंने चेंज कर रखा है 24-14 का लगा हुआ है लेकिन फिर भी मेरा प्रवलम शॉल्ट नहीं हुआ यहां हमारा क्या था जो पांच बोल्ट प्यूनर पे और तैटिस बोल्ट यह हमारा नहीं मिल रहा था और इसका मतलब है जो जैसे ही हमारा ऐसी पर सप्लाय आता था वैसे हमारा सप्लाय जो है बैट जात यानि कि IC के ही मारफद IC पे निशाना गया कि अब क्या तो IC हमें चेंज करना पड़ेगा जो चीप IC इसमें लगा हुआ है प्रोसेसर IC उसके बाद भी हमने कहा जो नहीं एक बैग प्रोसेसर IC चेंज करने से अच्छा है जो और भी कुछ चान भी कर लिया जाए तो हमने इसका जितना भी यह horizontal supply इधर का यहाँ input supply इधर का यहाँ हमारा टूनर के लिए supply इधर का यह मैंने जो है सब जब चेक किया तब जाकर करके हमें इसमें fault मिला है यहाँ जो आप देख सकते हैं यह हमारा एक यहां पे 1K का PF लगा हुआ है यह पी एफ हमारा सौट निकला और एक हमारा यह पी एफ सौट निकला जिसके वज़ा से यहां पे भी हमारा टू पॉइंट कुछ बोल्टा आता है और यहां पे भी हमारा टू पॉइंट कुछ बोल्टा आता है यानि कि यह जो हमारा पिन नम्मर है ये है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो नौ नम्मर पीन पे जो है ये हमारा सॉटिंग था पी एप के दुआरा और एक हमारा था पीन नम्मर इस पे यानि की एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोड़ा यानि की चोड़ा नम्मर पीन और नौ नम्मर पीन ये हमारा जो है जैसे एस्टेंट बै रिलीज होने पे जाता था तो यहाँ पी एप सॉट था इस वज़ा से एस्टेंट बै में फिर से हमारा सेट चला जाता था और इसकी ओन नहीं होने दे रहा था अभी मैंने इसका सप्ले ओके कर दिया है अब हम आपको एक बार चेक करवाते हैं कि इसका प्रब्लेम हमारा सॉल्फ हो गया है तो तीवी को मैंने ओन कर दिया है और आप देख सकते हैं पांच बार भी लिंकिंग करके हमारा टीवी स्टेंट बैर डिलीज हो गया है और अब हमारा डीसी 200 बोल्ट पे हमने मीटर को लगा रखा है और यह देखिए हमारा यह 5 बोल्ट सपॉल्ए हमारा ओक्य है और यहां जो हम बता रहे थे 9 नमर पीन पे यह देखिए 9 नमर पीन पे हमारा 2.5 बोल्ट है यह हमारा नहीं और यहां 14 नमर पीन पे हमारा 2.3 बोल्ट यह भी नहीं मिल रहा था तो यह IC का भी कारण हो सकता है और यह spare parts की भी कारण हो सकता है तो जबी मैंने बहुत टाइम लगा मुझे लेकिन यह problem मैंने solve किया है अभी इसको मैं आपको दिखा दिया है कि इस तरह से भी hurt आ सकता है IC चेंज करने से पहले आप यह सब problem पहले देख लें तभी जागर के IC पे हाथ लगाएं क्योंकि IC पे हाथ लगाने का मतलब है जो बहुत महगा पढ़ जाता है क्योंकि लगाज 3-400 रुपे का IC आएगा मार्केट से और वो भी IC आपका चले ना चले कोई जरूरी नहीं है हाँ पुराने किट से अगर आपने IC निकाल लिया और वो लगाया तो हो सकता है जो 99% आपका काम्याब हो जाता है और फिर भी अगर आपका यह सब प्रब्लम होगा यहां जैसे PF मैं अभी हीट को पल्टी करके भी दिखाता हूँ आपको और यह देखिए हमारा ट्यूनर पे सपले है जो यह हमारा 33 बोल्ट यह हमारा ट्यूनर का 33 बोल्ट आ रहा है और यह हमारा ट्यूनर का 5 बोल्ट यह भी हमारा ओके है तो अब इतना काम को अगर मैं आपके सामने दिखाऊं तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा इस वज़ा से जो है सौट कॉट मैं दिखाना चाहता हूं और जो प्रब्लेम होता है उसका मैं सॉलूशन बताता हूं तो एक बार मैं चलता हूं इसके रिन के सामने और यह आप मैंने टीवी एभी कोड लगा दिया है और आप देख सकते हैं मेरा टीवी फूल ओके हो गया है यह स्लेम टीवी स्लेम कीट जो होता है यह भी मगजमारी का काम होता है दोस्तों और खास करके सेंसंग का जो कीट होता है इसमें बहुत ही ज्यादा दिक्कत होता है अगर आप सही ढंग से काम नहीं कर पाए तो आप देख सकते हैं कि मेरा जो है प्रब्लम सॉल्प हो गया है टीवी मेरा ओके चल रहा है कोई दिक्कत नहीं अब मैं आपको दिखाता हूँ जो हमने तो एसपेर पार्स चेंज किया है वो हमारा कौन सा है तो दोस्तों आप देख सकते हैं यह हमारा एक 104 का जो है 103 का वनके और यह 103 का वनके यह दोनों पी एफ हमारा प्रोसेसर आपको आपको दिखाता हूँ यह आप देख सकते हैं यह आप देख सकते हैं दो तेन चार पांच टीवी मेरा ओन हो गया है यह आप देख सकते हैं फिर से मिलते हैं आप सभी दोस्तों से नहीं जानकाड़ी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद थैंक्स पर वाचिंग झाल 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 झाल